विश्व कर्मा ने द्वारी का तो बनाया था एक बार इंद्र जुम्न नामक एक राजा के स्वप्न में भगवान शीकर आये और उन्हें ने का एक बड़े पेड़ के तने में मेरा विग्रह बना और इसे किसी सुंदर मंदिर में स्थाकित करो उसे पूरे भारत में ऐसा कोई बूर्तिकार नहीं मिला कि जैसी मूर्ती उसने स्वप्न में देखी थी ऐसी निकाल से एक दिन राजा के द्वार पर एक बूढ़ा बूर्तिकार आया और उसने कहा मैं ये काम करने के लिए तक पर हूँ किन तो मेरी एक शर्त है मैं प्रतिमा का निर्माड एक बंद कक्ष में करूँ गूँ और प्रतिमा का निर्माड खून होने से पहले उस कक्ष का दर्वाजा अगर किसी व्यक्ति ने खोला तो काम जहां पर है मैं वही पर भोग हूँ काम शुरू होने लगा अंदर से खक खक थी घिसने की आवाज आजी थी अचानक बहुत समय के काम के बाद आवाजे बंग हो गए उस समय प्रधिक्षा करके राजा ने कमने का दरवाजा कुझवार राजा जैसे ही अंदर पहुँचे तो अजीब चमतकार थी मूर्तिकार गायब था और मूर्तियों के अधूरे बने हुए टुकड़े पड़े हुए थी वे मूर्तिकार कोई और नहीं स्वयम कला के सरजना के देवता भड़ान विश्व करमा थी